Hey everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम चाक पे ऐसे गुम पाइपिंग निकालने वाले हैं। इस तरीके से यहाँ पे हम तुरपाई करेंगे। देखिए कैसे निकलती है। ये बिना डोरी की पाइपिंग है, देखिए, और कितनी फिनिशिंग के साथ निकली हुई है। देखिए, इस पाइपिंग को निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, चाक पे से हमें इस तरीके से क्रीज बनानी होगी। ऐसे मैंने ये क्रीज बना लिया, जितनी भी हमें फोल्ड करनी है अंदर की तरफ, अंदर की तरफ मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया। उसके बाद मैंने ये दो इंच की पट्टी काटी हुई है, जिस कलर की मैं पाइपिंग निकालूंगी। आप एक से डेढ़ इंच की भी काट सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है, कुछ नहीं है कि इसमें आपको कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए। अब इसको हम कैसे अटैच करेंगे वो देखते हैं। ऐसे मैंने kurti को अच्छे से सेट कर लिया है। ये उल्टी साइड है kurti की, उल्टी साइड है। ऐसे ही मैंने क्रीज बना रखे हैं अच्छे से। क्रीज अच्छे से बना लें ताकि हमें पता रहे कि हम पाइपिंग को कैसे अटैच कर रहे हैं, कहाँ पे अटैच करना है, कितनी दूरी पे, वो बिल्कुल क्रीज के साथ साथ हम बना लेंगे। हम यहाँ पे रखेंगे इस पाइपिंग को। जो ये फोल्ड वाला पार्ट है इसको हम क्रीज के ऊपर रखेंगे, बिल्कुल क्रीज के साथ साथ। देखिए, और जो ये मैंने चाक से ऊपर जो ये लुप्पी लगा रखे है, हम यहाँ से हाफ इंच यहाँ तक ऊपर रखेंगे। उसके बाद हम एक फोल्ड करेंगे ऐसे बाहर की तरफ और एक ऐसे, बिल्कुल जितनी मोटी या पतली हमें पाइपिंग चाहिए, बिल्कुल ऐसे। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना गाइज, क्योंकि मैं आपको एक चीज़ और बताने वाली हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, ऐसे सेट करने के बाद हम सिलाई लगाएंगे ऐसे। उसके बाद हमें क्रीज पे रखना है इस वाली पट्टी को, बिल्कुल जितना हमें पाइपिंग चाहिए। उसके बाद जितनी हमें पाइपिंग चाहिए उसके साथ साथ में हम ऐसे कपड़ा रखेंगे। बहुत आसान तरीका है और इसमें सिंगल फुट की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, हमें आराम से निकल जाती है। देखिए, बिल्कुल इक्वल इक्वल ऐसे हम सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि ये बिना डोरी के है तो इसमें सिंगल फुट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। जितनी हमें पाइपिंग चाहिए, जो ये वाला कपड़ा है उसको उतना ही पास, ऐसे बिल्कुल पास भी कर सकते हैं, इतना इतना दूर भी, अगर जितनी हमें मोटी या पतली पाइपिंग चाहिए उसी अकॉर्डिंग हम कर सकते हैं। मैं नॉर्मली ऐसे रख रही हूँ, बिल्कुल इसके साथ साथ।
हमें ये वाला कपड़ा भी अच्छे से ऐसे फोल्ड करते जाना है और ऐसे हाथ से इसको भी इक्वल कर देना है और सिलाई कंप्लीट करेंगे। देखिए, जब हम इसको ऐसे फोल्ड करते हैं, ऐसे अगर आपको लगे झोल है तो ऐसे कपड़े को खींचें तो एकदम सीधा हो गया ये कपड़ा। देखिए, बिल्कुल। और हम ऐसे सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। जिस साइड हमें हमने रखा हुआ है, ये सीधी साइड है कपड़े की, सीधी साइड, और ये वाली सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई मैंने ऐसे कंप्लीट कर लिया। देखिए, अब ये फोल्ड होके कुछ इस तरह कैसे आ जाएगा। अब इस पर हम बाहर की सिलाई लगाएँगे। देखिए, अब इसके बाद हम यहाँ पे ये टॉप वाली सिलाई लगाएँगे, बिल्कुल इसके साथ साथ। इससे क्या फ़ायदा है कि हम इसे ऐसे भी और हल्का सा ऐसे भी कपड़े को कहीं से हमें लगे कि बारीक कहीं से बारीक कहीं से मोटी हो रखी है तो हम उसको ठीक कर सकते हैं, बिल्कुल ऐसे साथ साथ में। देखो मैंने ये सिलाई स्टार्ट की, ऐसे मैं जहाँ से मेरे को कमियाँ ज़्यादा लगेगी ऐसे मैं कपड़े को करूँगी आगे की तरफ, ऐसे इक्वल करके और सिलाई बिल्कुल किनारे किनारे से लगा लूँगी, ऐसे ही पूरे पे किनारे किनारे से सिलाई। इससे काफ़ी अच्छी फिनिशिंग भी आएगी और इक्वल पाइपिंग भी आएगी। देखिए, ऐसे मैंने बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगा ली और एकदम इक्वल पाइपिंग निकल के आ गई है। देखिए, कहीं से भी मोटी या पतली नहीं है। ये सबसे आसान तरीका है गुम पाइपिंग लगाने का। इसमें dori वाली पाइपिंग नहीं है, इसलिए हमें सिंगल फुट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये नॉर्मल किसी भी मशीन से निकल सकती है और एकदम फिनिशिंग के साथ ये पाइपिंग लग जाएगी। मैं चारों तरफ पाइपिंग लगा के तैयार कर लूँगी। देखिए, ये मैंने पाइपिंग लगा के तैयार कर लिया और हमारी बिल्कुल आसानी से बहुत जल्दी से निकल निकल गई सारी पाइपिंग। ठीक है, bye friends, thanks for your time.